भारत और न्यूजिलेंड के बीच मुंबई में खेलेदा रहे दूसरे टेस्ट मैच में भारतिय टीम ने दूसरे दिन का खेल खत्म होने तक अपनी दूसरी इनिंग में बिना विकेट खोए 79 रन बना लिये हैं और भारत की कुल बढ़त 332 रन की हो चुकी है इस मैच में भारतिय टीम के उपनर शुद्मन गिल फ्रिल्डिंग करते हुए चोटिल हो गए दरसल उनकी एलबो में चोट लग गई थी जिसकी वजह से वह दूसरी इनिंग में बैटिंग करने भी नहीं आ सके और चेतेश्वर पुजारा ने मैंक अगरवाल के साथ ओपनिंग की शुरुवात की दोस्तों इस वीडियो में इतना ही दोस्तों इसी तरह की और क्रिकेट से रिलेटेट वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सबसक्राइब कर लीजेगा